आज मैं आपके लिए बहुत स्पेशल रम्दान की इफ्तार करेस्पी लेकर आया हूं कि आप चिकन लच्छेदार पकोड़े की इस तरह से जाई के दार बना सकते हैं शायद पहले आपने कब इस तरह कि लच्छेदार चिकन के पकोड़े नाप रहे तो मैं आज आपको मकमल तोर पर बनायने का तरीका बताने जा रहा हूं बिस्म लेरा मानर हैं सबसे पहले ही हमने चिकल लिया इसको यह मैं एक राही में शामिल कर दिया यह शामिल करने का बाद अदर के दो पीसिस में शामिल करूँगा इसके बाद लेसन के यह दो टो क्रेस में शामिल करूँगा इसके बाद बड़ी अलाइची और दो से तीन लोंग इसमें जाए आएंगे इसके बाद 1 टेबल स्पून नमक शामिल कर दूंगा यह तुमाल चीजे शामिल करने का बाद इसमें मैं दो से तिन काप पानी के शामिल कर दूंगा और इसको मेडियम फ्लेम पर चिकन को बोयल होने के लिए रह दूंगे यह तक्रिबर 15 मिन्ट लेगा बोयल होने में अगर अगर अगर आप हमारे चाल अपने हैं दूरो सब्क्राइब करका बैल लाइकन प्राइस कर तुछ आप मैं यह तो से कलेना और यह थी तरह कल दूवार बिसमिल्ला रब आने हैं और आप मैं आगे राश्पीकर बढ़ाता हूं यह चिकन हमने गोसा उबाले थवस में शामिल किया इसके बाद यह चिकन क्यूब यह जाइका बढ़ाने के लिए यह शामिल कर देंगे इसका बाद यह जीरा लाल मिर्च का पाउडर कॉन फलोर इससे इसके इच्छी बाइंडिक होगी अजवाइन हाजमिके लिए बेशन बेशन के बाद कुछ जीरा द्रीय का पाउडर इसके बाद नमक शामिल कर देंगे इसके बाद थोड़ी सी हल्दी आन्या व्किर ऊडुब्रिए करलोर अजनेयास में शामिल कर देंगे लिएए इसके पीक्योर सी इसका help में श्रक कर देंगे बाद जीरे शोडे अच्छी तरह भाल में आप इनको तॉल लख्षे दार पकोरे इस तरह से आप इनको जुरूर अफ्टार्यमेट राय करें या बहुत जायकेदार चिकन लख्षेदार पकोरे बन रहे हैं पिछली रास्पी मेडी चिकर वाले नहीं थे वह भी मुझे बता है वह भी आप देख लेखते हैं कि विस्मलार माने हैं हमारी यह मसेधाल अच्छेधार पकोरे बाण चके हैं यह देखें कितने लाइट वेट और क्रिस्पी नज़र आ रहे हैं आप इसतना के जरूर ट्राय करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज्यादा शेयर किया करें उमीड करता है यह रास्पी करेंगे